दोस्तों आईए सुनते हैं जिवित पुत्रि का वरत कथा एक बार नैमी शारन ने के निवासी रिशियों ने संसार के कल्यानार्थ सूत जी से पूछा हे सूत कराल काली काल में लोगों के बालक किस तरह दिरगाईू होंगे सो कहिए सूत जी बोले जब द्वापर का अंत और कल्यू का आरंब था उसी समय बहुत सी शोका कुलिस्त्रियों ने आपस में सलाह की कि क्या इस कली में मातक के जिवित रहते पुत्र मर जाएंगे जब वे आपस में कुछ निर्ने नहीं कर सकी तब गौत्मी जी के पास पूछने के ल परणाम किया तन अंतर इस्त्रियों ने पूछा हे प्रभू इस कल्यूग में लोगों के पुत्र किस तरह जिवित रहेंगे इसके लिए कोई वरत या तप हो तो कृपा करके बताईए इस तरह उनकी बात सुनकर गौत्मी जी बोले आपसे मैं वही बात कहूंगा जो मैंने पहले से सुन रखा है गौत्मी जी ने कहा जब महाभारत युद का अंत हो गया और द्रोन पुत्र अश्व थामा के द्वारा अपने बेटों को मरा देखकर सब पांडव बड़े दुखी हुए तो पुत्र के शोक से व्याकुल होकर द्रोपती अपने शक्यों के साथ ब्र पा करके ठीक ठीक कहिए धौम्य बोले सत्य यूग में सत्य वचन बोलने वाला सत्याचरन करने वाला स्रम दर्शी जिमुत वाहन नामक एक राजा था एक बार वह अपने स्त्री के साथ अपने ससुराल गया और वही रहने लगा एक दिन आधी रात के समय पुत्र के शोक से व्याकुल को इस्त्री रोने लगी क्योंकि वह अपने बेटे के दर्शन से निराश हो चुकी थी उसका पुत्र मर चुका था वह रोती हुई कहती थी हाई मुझ बूड़ी माता के सामने मेरा बेटा मरा जा रहा है उसका रूदन सुनकर राजा जिमूत वाहन का तो मानो ख को खा जाता है इस पर दयालो राजा ने कहा माता अब तुम रो मत आनन्द से बैठो मैं तुम्हारे बच्चे को बचाने का यतन करता हूँ ऐसा कहकर राजा उस स्थान पर गया जहां गडूर आकर प्रती दिन मांस खाया करता था उसी समय गडूर भी उस पर तूट पड़ और मांस खाने लगा जब अतिशय तेजस्वी गडूर ने राजा का बाया अंग खा लिया तो जटपट राजा ने अपना दाहिना अंग फेड कर गडूर के सामने कर दिया या देखकर गडूर जी ने कहा तुम कोई देवता हो कौन हो तुम मनुष्य तो नहीं जान पड़ मेरा मांस खाओ या सुनकर गडूर रुग गए और बड़े आदर से राजा के जन्म और कुल की बात पूछने लगे राजा ने कहा मेरी माता का नाम है शैव्या और मेरे पिता का नाम है शाली वाहन शूरेवन्स में मेरा जन्म हुआ है और जीमूत वाहन मेरा नाम है राज धौम्य ने कहा हे पक्षी राज यदि आप मुझे वर दे रहे हैं तो वर दीजिये कि आपने अब तक जिन प्रानियों को खाया है वे सब जिवित हो जाएं। मनुश्यों की हडियों पर बरसाया ऐसा करने से सब लोग जिवित हो गए जिनकों की पहले गडूर ने खाया था राजा के त्याग और गडूर की क्रिपा से वहां वालों का बहुत कस्ट दूर हो गया। उस समय राजा के शरीर की शोभा दोगुनी हो गई थी। राजा की दयालुता देखकर गरूर ने फिर कहा मैं संसार के कल्यानार्थ एक और वर्दान दूंगा। आज आश्विन क्रेश्न सप्तमी से रहित शुब अश्ट में तिथी है। आज ही तुमने यहां की प्रजा को जीवन दान दिया है। हे वत्स अब से यह दिन ब्रह्म भाव हो गया है जो मुर्ती भेट से विविद नामों से विख्यात है। वही त्रेलोग के से पूजित दुरगा अमरित प्राप्त करने के अर्थ में जिवित पुत्रिका कहलाई है। सो इस तिथी को जो इस्तरिया जिवित पुत्रिका की और कुश की आकरिती बना कर तुमारी पूजा करेंगी तो दिनों दिन उनका सौभाग्य बढ़ेगा और वन्ष की भी बढ़ोत्री होगी। हे महाभाग इस विशय में विचार करने की भी आविशत्ता नहीं है। हे राजन सप्तमी से रहित और उद्यातिति की अस्टमी को वरत करें यानि सप्तमी विध अस्टमी जिस दिन हो उस दिन वरत ना कर सुद्ध अस्टमी को वरत करें और नौमी में पारन करें यदि इस पर ध्यान ना दिया गया तो फल नस्ठ हो ही जाएगा और सौभाग्य तो आवश्य नश्ठ हो जाएगा जीमूत माहन को इस तरह का वर्दान देकर गडूर बैकुंठ धाम को चले गए और राजा भी अपनी पत्नी के साथ अपने नगर को वापस चले आए धौम में द्रौपती से कहते हैं हे देवी मैंने यह अतीशे दुर्लव वरत तुमको बताया है इस वरत को करने से बच्चे दिरगायू होते हैं हे देवी तुम भी पुर्वोक्त विधी से यह वरत और दुर्गाजी का पूजन करो तो तुमें अभिलशित फल प्राप्त होंगे मुनी राज धौम की बात सुनकर द्रोपती के हिर्दे में एक प्रकार का कौतुहल उत्पन हुआ और पुरवासनी स्तुरियों को बुलाकर उनकी साधिय उत्तम वरत किया गौतम ने कहा यह वरत और इसके प्रभाव को किसी एक चील ने सुन लिया और अपनी सखी सियारिन को बतलाया इसके बाद पीपल वरिक्ष की शाखा पर बैठ कर उस चील ने और उस वरिक्ष के खोतों में बैठ कर सियारिन ने भी वरत किया फिर वही मादा चील किसी उत्तम ब्राम्वन के मुँ से यह कथा सुन आई और पीपल के खोतों में बैठी हुई अपनी सखी को सुनाया सियारिन ने आधी कथा सुनी थी कि उसे भूख लग गई और वह उसी समय शव से भरे हुए शमशान में पहुची वहां उसने इक्षा भर मांस का भूजन किया और चील बिना कुछ खाए पिये रह गई और सबेरा हो गया सबेरे वह कोशाले में गई और वहां गौ का दूद पिया इस थरह नौमी को उसने पारन किया कुछ दिनों बाद वे दोनों मर गई और अयोध्या में किसी धनी व्यपारी के घर में जनमी सईयोग से उन दोनों का अगजन एक ही घर में हुआ जिसमें सियारिन जेस्ट हुई और चील छोटी वे दोनों सभी शुब लक्षनों से युक्त थी इसलिए बड़ी लड़की काशी राज के और छोटी उसके मंतरी के साथ गार पत्य अगनी के सामने विधी पुर्वक ब्याही गई पुर्वजन्म के कर्म फल से वह म्रिग नैनी रानी हुई जिस किसी भी संतान को उत्पन करती वह मर जाती थी और पुर्वजन्म की बातों को स्मरन करने वाली मंतरी की पतनी ने अस्ट वस्वों के सद्रिष्ट तेजस्वी आठ बेटे उत्पन किये और सभी जिवित रह गए अपनी बहिन के पुत्रों को जिवित देखकर इर्श्या वश राजपतनी ने अपने स्वामी से कहा कि यदि तुम मुझे जिवित रखना चाहते हो तो इस मंत्री के भी पुत्रों को उसी जगा भेज दो जहां मेरे बेटे गए है अर्थात इन्हें मार डालो या सुनकर राजपतनी ने उस मंत्री के पुत्रों को मारने के लिए कई प्रकार के उद्योग किये पर मंत्री पतनी के पास भेज दिया किन्तु वे आठो शेर बेश कीमती जवाहरात हो गए और भले चंगे वे आठो लड़की अपनी माता के पास वापस चले गए उनको जिवित देखकर राजपतनी को बड़ा विश्मै हुआ अंत में वह मंत्री की पतनी के पास आई और उसने पूछा बहन तुमने कौन सा ऐसा पुन्य किया है जिससे बार बार मारे जाने पर भी तुम्हारे बेटे नहीं मरते इस पर मंत्री की पतनी ने कहा पुर्व जन्म में मैं चील थी और तुम सियारिन हमने और तुमने साथ साथ जिवित पुत्रिका का वरत किया था तुमने वरत के न का भली भाती पालन नहीं किया था और मैंने किया था इसी दोश से हे बहिन तुम्हारे बेटे नहीं जीते हैं ओ राज रानी अब भी तुम उस जिवित पुत्रिका का व्रत को करो तो तुम्हारे बेटे दिरगायू होंगे मैं तुमसे सच-सच कह रही हूँ उसके कथा अनु सब प्रकार का आनंद देने वाला मैंने यह दिव्वि व्रत बतलाया। स्त्रियां चिरंजीवी संतान चाहती हो तो विधी पुर्वक यह व्रत करे।